टिप नम्बर वन, प्यास का छिलका उतार ले, इसके बाद उसे कुछ देर के लिए पानी में डुबो कर छोड़ दे, आधे घंटे बाद प्यास काँटे, ऐसे करने से आँखों में जलन नहीं होगी और आँखों से आसु नहीं आएंगे. टिप नम्बर टू, दही जमाते वक्त दूद में कच्चे नारियल का छोटा टुकड़ा डाल दे, दही कई दिनों तक फ्रेश रहेगा. टिप नम्बर त्री, हलवे में सुखी चीनी नार डाल कर शक्कर की चासनी बना कर डालें. और खीर बनाते समय एक चुटकी नमक डालें. खीर में एक अलागी स्वाद आ जाएगा. टिप नम्बर फोर, गाजर को कम समय में चीलना हो तो उसे गर्म पानी में पांच मिनट तक भिगो कर रखें और चीलने से दो मिनट पूर्व से ठंडे पानी में डालें. टिप नम्बर फाइव, नीम्बू को फ्रिज में रखने से अक्सर काले पड़ जाते हैं. इस परेशानी से बचने के लिए नीम्बू पर नारियल तेल लगाकर उसे फ्रिज में रखें. वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें.